Manmohan Desai का जन्म 26 फरवरी 1937 को मुंबई में हुआ था, लेकिन उनके पूर्वज गुजरात के थे। उनके पिता कीकू भाई देसाई भी फिल्म निर्माता थे और 1931 से 1941 तक वो पैरामाउंट फिल्म स्टूडियो के मालिक थे। उन्होंने ज़्यादातर एक्शन फिल्में ही बनाई। जब Manmohan Desai चार साल के थे तभी उनके पिता कीकू भाई का निधन हो गया था। उनके निधन की वजह यह बताई गई कि वो कई फिल्मों को बनाने की तैयारी में थे, इसके लिए उन्होंने बहुत ज्यादा पैसा मार्केट से उठा लिया था। वो पैसा चुका नहीं पा रहे थे और ब्याज बढ़ता जा रहा था। इसी तनाव में हार्ट अटैक से उनकी मौत हो गई। एक समय था जब देसाई परिवार का फिल्म इंडस्ट्री में बहुत नाम था, लेकिन कीकू भाई के निधन के बाद उनका परिवार सड़क पर आ गया। इसके बाद Manmohan Desai की मां ने कर्ज चुकाने के लिए सारी प्रॉपर्टी बेच दी। बाद में परिवार ने कीकू भाई के छोटे से ऑफिस को अपना घर बना लिया। Manmohan Desai के बड़े भाई सुभाष भी फिल्म इंडस्ट्री से ताल्लुक रखते थे। उन्होंने ही Manmohan Desai का नाम एक्शन फिल्मों में असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर सुझाया था। इसके बाद Manmohan Desai ने असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर लंबे समय तक काम किया। एक दिन Manmohan Desai के भाई ने उनसे पूछा कि उन्हें किस तरह की फिल्म बनाने का मन है और वो उस फिल्म में किसे कास्ट करना चाहेंगे। इसका जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि वो फिल्म में राज कपूर और नूतन को लेना चाहेंगे। जब ये बात राज कपूर को पता चली तो उन्होंने कहा, ये कैसे हो सकता है, मनमोहन तो अभी सिर्फ 20 साल का है, वो कैसे फिल्म बना सकता है। इस पर सुभाष देसाई ने कहा था, राज साहब, जब आपने अपनी पहली फिल्म बनाई थी तो आप भी इसी उम्र के थे। अगर आप फिल्म बना सकते हैं तो मेरा भाई क्यों नहीं फिल्म बना सकता। ये बात राज कपूर को बहुत पसंद आई, लेकिन उन्होंने शर्त रखी कि अगर मनमोहन फिल्म के गानों को सही ढंग से पर्दे पर उतारेंगे तभी वो फिल्म को पूरा करेंगे, वरना वो फिल्म छोड़ देंगे। उस फिल्म का नाम था छलिया। इसका गाना डम डम डिगा डिगा को Manmohan Desai ने बेहतरीन ढंग से फिल्माया, जिसके बाद राज कपूर ने फिल्म पूरी की। Manmohan Desai अपने घर के सामने रहने वाली लड़की प्रभा को पसंद करते थे। रोज सुबह को वो उसी समय घर से निकलते जब प्रभा अपने घर से निकलती थी। बस में भी उनके पीछे वाली सीट पर बैठा करते थे, लेकिन वो प्यार का इजहार करने में डरते थे। एक दिन उन्होंने हिम्मत जुटाकर प्रभा से कह दिया कि वो उन्हें पसंद करते हैं और शादी करना चाहते हैं। प्रभा के घर वाले इस रिश्ते के खिलाफ थे, लेकिन प्रभा ने कहा कि अगर उनकी शादी मनमोहन से नहीं हुई तो जिस भी लड़के का रिश्ता आएगा वो उसे अपने दोस्तों के साथ मिलकर भगा देंगी। उनके जिद के आगे परिवार वाले मान गए और दोनों ने शादी कर ली। दोनों का एक बेटा है केतन देसाई, जो खुद भी फिल्म डायरेक्टर है। Manmohan Desai की जिंदगी में एक ऐसा भी समय आया जब वो दो साल तक बेरोजगार रहे। फिर उन्होंने शम्मी कपूर के कहने पर एक अधूरी फिल्म को पूरा किया, जिसका डायरेक्टर फिल्म को आधी छोड़कर चला गया था।
Manmohan Desai ने पाँच सौ रुपए प्रतिदिन की फीस पर फिल्म को पूरा किया। जब फिल्म की शूटिंग पूरी होने वाली थी तब उन्होंने कहा, मेरी फीस के पैसों से उन सीन को भी रीशूट कर लिया जाए जो पिछले डायरेक्टर ने शूट किया था। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अच्छा कलेक्शन नहीं कर पाई, लेकिन इसके जरिए मनमोहन देसाई का करियर फिर से चल पड़ा था। फिल्म का नाम था बदतमीज। साठ के दशक में अधिकतर फिल्में स्टूडियो में ही शूट कर ली जाती थी। Manmohan Desai film bluff master के गाने गोविंदा आलारे की शूटिंग रियल लोकेशन पर करना चाहते थे, जिसके बाद उन्होंने पुलिस और लोकल गुंडों की मदद से इस गाने की शूटिंग पूरी की। इस तरह से ये Bollywood का पहला गाना बना जिसे रियल लोकेशन पर शूट किया गया था। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह से फ्लॉप हो गई थी, लेकिन इस गाने को दर्शकों ने बहुत पसंद किया था। इसके बाद 1977 में फिल्म अमर अकबर एंथनी रिलीज हुई। ये फिल्म सिने इतिहास की बेहतरीन फिल्मों में से एक है। इस फिल्म का आइडिया मनमोहन को एक दिन अखबार की एक खबर से आया था। खबर थी कि एक आदमी अपने तीन बेटों को पार्क में छोड़कर आत्महत्या करने चला गया। वो इस खबर के बारे में पूरे दिन सोचते रहे। शाम को उनकी मुलाकात राइटर प्रयागराज से हुई। प्रयागराज ने उनकी कई फिल्मों की कहानी लिखी थी। उन्होंने प्रयागराज को पूरी खबर बताई। फिर प्रयागराज ने कहा कि सोचो अगर उस आदमी ने आत्महत्या ना की हो और जब वो पार्क लौटकर आए तो उसकी हालत कैसी होगी जब उसे उसके तीनों बच्चे ना मिले। इसके बाद प्रयागराज ने कहानी को और डेवलप करते हुए कहा, अगर उन तीन बच्चों को अलग-अलग धर्म के लोग लेकर जाएं तो आगे की कहानी कैसी होगी। ऐसा करते करते दोनों इस खबर की कहानी बुनते गए और आधी रात इसी में गुजर गई। अगले दिन फिर दोनों की मुलाकात हुई। उन्होंने कहानी को आगे बढ़ाया। इस फिल्म की कहानी में मनमोहन देसाई की पत्नी ने भी अपना सुझाव दिया था। आखिरकार इसी खबर पर फिल्म बनी और इसने सफलता के झंडे गाड़ दिए। मनमोहन देसाई फिल्म अमर अकबर एंथनी में अकबर के रोल के लिए ऋषि कपूर को कास्ट करना चाहते थे। इस रोल के लिए उन्होंने ऋषि कपूर से संपर्क किया तो पता चला कि वह राजस्थान में फिल्म लैला मजनू की शूटिंग में बिजी हैं। फोन पर दोनों की बात हुई। मनमोहन देसाई ने कहा कि वो एक फिल्म बना रहे हैं जिसमें उन्हें अकबर का रोल करना है। ये सुनते ही ऋषि कपूर ने मना कर दिया। वजह थी उनके दादा पृथ्वीराज कपूर अकबर के रोल में पहले नजर आ चुके थे। उनका मानना था कि अगर वो अकबर का रोल प्ले करते हैं तो उनकी तुलना दादा पृथ्वीराज से की जाएगी। इस पर मनमोहन देसाई को बहुत गुस्सा आया, लेकिन वो ऋषि कपूर को मनाते रहे। जब उन्होंने ऋषि कपूर को बताया कि उन्हें मुगल बादशाह अकबर का रोल नहीं करना है बल्कि एक चुलबुले शख्स का किरदार निभाना है, तब जाकर ऋषि कपूर इस रोल के लिए राजी हुए। मनमोहन देसाई के बेटे केतन ने टाइम्स ऑफ इंडिया के एक इंटरव्यू में फिल्म अमर अकबर एंथनी के आखिरी सीन से जुड़ा एक मजेदार किस्सा साझा किया था। केतन ने बताया कि फिल्म के आखिरी सीन में तीनों बेटों का खून निकालकर एक ही ड्रिप में मां को दिया जा रहा था। इस सीन को देखकर एक अमेरिकन ऑथर कोनी हाहम मनमोहन देसाई से मिलने भारत चली आई थी। उनका कहना था कि कोई इतने शानदार तरीके से बेबुनियाद चीज को कैसे पर्दे पर दिखा सकता है। जब वो मनमोहन देसाई से मिली तो उन्होंने कोनी हाहम को सेट दिखाया, शूटिंग लोकेशन पर ले गए और यह भी बताया कि यहीं वो शूटिंग करते हैं। मनमोहन देसाई का काम करने का तरीका उन्हें इतना पसंद आया कि उन्होंने उनके ऊपर एक किताब enhancement of the mind Manmohan Desai film लिख डाली। मनमोहन देसाई को अपनी फिल्मों के गानों से बहुत प्यार था। एक बार वो अपनी फिल्म को थिएटर में देखने गए थे।
जैसे ही फिल्म का गाना शुरू हुआ, एक दर्शक बाहर जाने लगा। उससे मनमोहन देसाई ने पूछा कि भाई कहां जा रहे हो? तो उसने जवाब दिया, बाथरूम जा रहा हूं। इस पर देसाई बोले, अभी तुम बाहर नहीं जा सकते, फिल्म का गाना अभी अभी तो शुरू हुआ है, उसे सुनकर ही जाना। उनकी इस बात पर वो शख्स भड़क गया। थिएटर के मैनेजर ने मनमोहन देसाई को समझाया कि यहां मौजूद सभी लोग जब चाहे बाहर जा सकते हैं, लेकिन मनमोहन देसाई इस घटना से आहत हो गए और इस घटना के बाद मनमोहन देसाई ने कभी भी थिएटर में फिल्म नहीं देखी। जब मनमोहन देसाई अपने करियर के पीक पर थे तभी उन्नीस सौ उनासी में उनकी पत्नी का निधन हो गया। इसके बाद वो पूरी तरह से अकेले पड़ गए। पिता की ऐसी हालत देख बेटे केतन ने कहा, पापा जैसे आपकी फिल्मों का दूसरा पार्ट बेहतरीन होता है, वैसे ही आपकी लाइफ का सेकंड हाफ भी बेस्ट होगा, बस खुद पर भरोसा रखिए। बेटे की बात ने उन्हें बहुत हौसला दिया, जिसके बाद उन्होंने देश प्रेमी, कूली जैसी बेहतरीन फिल्में बनाई। मनमोहन देसाई का शशि कपूर के साथ प्रोफेशनल और पारिवारिक रिश्ता था। ये किस्सा भी मशहूर है कि शशि कपूर कहते हैं कि मनमोहन देसाई उन्हें मारना चाहते थे। शशि कपूर ने अपनी ऑटोबायोग्राफी में लिखा था कि मनमोहन देसाई को बहुत मजा आता है जब वो शूटिंग के दौरान अपने एक्टर्स को खतरे में देखते हैं। उन्होंने अपने करियर में उतने स्टंट कभी नहीं किए थे जितने उन्होंने मनमोहन देसाई की फिल्मों के लिए किए थे। फिल्म आ गले लग जा के फाइनल एक्शन सीन की शूटिंग चल रही थी। इस एक्शन सीक्वेंस के एक सीन में शशि कपूर को शीशे से टकराना था। मनमोहन देसाई ने इस सीन के लिए उनसे कहा, मैं चाहता हूं कि यह सीन तुम बिना बॉडी डबल के शूट करो। शशि ने ऐसा करने से मना कर दिया। बाद में जब उस सीन को उनके बॉडी डबल ने शूट किया तो उसका सर बुरी तरह से जख्मी हो गया और उसे साठ टांके लगे। इसके बाद शशि ने फिर मनमोहन देसाई से कहा, देखो तुम मुझे यह स्टंट कराना चाहते थे, तुम मुझे मारना चाहते हो। मनमोहन देसाई दर्शकों के हिसाब से फिल्में बनाने में विश्वास रखते थे। एक बार वो अपने बेटे केतन की फिल्म के सेट पर मौजूद थे। फिल्म के एक सीन की शूटिंग हो रही थी। उस सीन का तीन बार रीटेक लिया गया। तभी वहां मौजूद स्पॉट बॉय पर उनकी नजर पड़ी, जो अजीब सा चेहरा बनाए खड़ा था। उन्होंने उससे बुलाकर पूछा, क्या हुआ, कोई परेशानी है क्या, तुम ऐसे मुंह बनाकर क्यों खड़े हो? स्पॉट बॉय ने जवाब दिया कि सीन का पहला टेक ही सही था, बाकी अंतिम के दोनों टेक सही नहीं लगे। इस बात को सुनने के बाद उन्होंने बेटे केतन को बुलाया और कहा, ये स्पॉट बॉय कह रहा है सीन का पहला टेक ही अच्छा था, तो तुम्हें वही शॉट रखना चाहिए फिल्म में, क्योंकि इस स्पॉट बॉय की तरह ही आम आदमी हमारा दर्शक है। जब नंदा ने फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखा तो उनके काम और खूबसूरती से मनमोहन देसाई बहुत प्रभावित थे। ये बात उनके बेटे केतन को भी मालूम थी। जब पत्नी प्रभा का निधन हो गया तब वहीदा रहमान के साथ मिलकर बेटे केतन ने उन्हें और नंदा को करीब लाने में मदद की थी। एक दिन वहीदा रहमान ने अपने घर डिनर पर मनमोहन देसाई और नंदा दोनों को इनवाइट किया। वहीं पर मनमोहन देसाई ने नंदा को अपने दिल की बात बताई, जिसके बाद उन्होंने उन्नीस सौ बानवे में बावन साल की उम्र में नंदा से सगाई कर ली। नंदा भी उन्हें बेपनाह चाहती थी। सगाई के दो साल बाद ही अपने घर की बालकनी से गिरकर मनमोहन देसाई की मौत हो गई। मनमोहन देसाई के निधन के बाद नंदा पूरी तरह से अकेली हो गई। उन्होंने घर से निकलना भी बंद कर दिया था और जब भी निकलती सिर्फ सफेद साड़ी ही पहनती थी। उन्होंने ताउम्र किसी से शादी नहीं की और पूरा जीवन विधवा की तरह गुजारा। एक मार्च उन्नीस को Manmohan Desai की मौत को रहस्य बताया गया। कहा जा रहा था कि उन्होंने सुसाइड की थी। वहीं कुछ लोगों का यह कहना था कि हार्ट अटैक की वजह से उनका निधन हुआ। हालांकि उनकी मौत की गुत्थी आज भी अनसुलझी रह चुकी है। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।